तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हम इस पाठ के विभिन्न श्लोकों को हमने देखा, उनके शब्दार्थ को देखा, शब्द रूपों को देखा, विभिन्न कठिनाइयां थी उनको हमने हल किया। इस आधार पर आप पाठ को समझ गए होंगे। अब आइए पाठ पर आधारित जो शब्दार्थ हैं उन शब्दार्थों को हम एक नज़र देखते हैं। पाठ में आए हुए शब्दार्थ जो हैं आपके पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं, उन शब्दार्थों को देखते हैं। उद्यमः, उद्यमः यह कैसे बना है? उत धन यम के योग से उद्यमः यह शब्द बना है और इसका तात्पर्य होता है उद्योग या परिश्रम। साहसम, साहसम का तात्पर्य होता है उत्साह। धैर्यम, धैर्यम का तात्पर्य होता है धीरज या धैर्य। वर्तन्ते, आपको पहले बताया था पाठ को जब हम पढ़ रहे थे या समझ रहे थे उस समय, वर्तन्ते यह वृत्त धातु का रूप है। वृत्त धातु लट लकार में बहुवचन का ये रूप आत्मनेपद का रूप है। ते एते अंते इसका प्रयोग होता है। तो यहाँ पर क्या हुआ है? वर्तन्ते, वर्तते, वर्तेते, वर्तन्ते ये रूप बनता है। तो यहाँ पर वर्तन्ते वृत्त धातु लट लकार बहुवचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है रहते हैं या होते हैं। सहायकृत, इसका तात्पर्य होता है सहायता करने वाला। आख्याति, आ धन ख्या, ख्या धातु में आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है और यह भी लट लकार का रूप है। इसका तात्पर्य होता है कहता है। भासितम, भास धातु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है बोला या बोली। संभ्रमः, इसका तात्पर्य होता है उद्वेग या हड़बड़ी। स्नेहम, इसका तात्पर्य होता है प्रेम को। वपुः, वपुः का मतलब होता है शरीर। सुधियः, शोभनाधिः ये साम ते, ये सम, एक समासिक पद है। सुधियः समास विग्रह करेंगे, समास विग्रह करने के लिए प्रश्न पूछा जाता है तो समास विग्रह होगा शोभनाधिः ये साम ते, बहुव्रीहि समास का प्रयोग हुआ है यहाँ पर और इसका तात्पर्य होता है बुद्धिमान लोग। संगमम, इसका तात्पर्य होता है साथ। अनुव्रजंती, अनु उपसर्ग है, व्रज धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है पीछे चलते हैं। सख्यम, सख्यम का तात्पर्य होता है मित्रता। समानशील व्यसनेषु, यह भी एक सामासिक पद है। इस सामासिक पद को हम यदि अलग करें तब इसका समास विग्रह होगा। समाने शीले व्यसने ये साम तेसु, बहुव्रीहि समास। इसका तात्पर्य होगा जिनके स्वभाव व लगाव एक समान हो उनमें। इसी तरह से ये जो शब्द है इसको छोटा करके दिया जा सकता है समास विग्रह करने के लिए। समास को छोटा करके यदि दे दिया गया शील व्यसने, यह शब्द दे दिया गया और इसका अब समास विग्रह करना है, तब क्या होगा? शीलम च व्यसनम च, यहां पर द्वंद्व समास का प्रयोग होगा और इसका तात्पर्य क्या होगा? शील और व्यसन, अर्थात स्वभाव और लगाव।
मदाय, इसका तात्पर्य क्या होगा? मदाय मतलब मद के लिए या घमंड के लिए या अहंकार के लिए। परेशान, परेशान का तात्पर्य होता है दूसरों का। परिपीडनाय, यह भी समासिक पद है। समास विग्रह करें तो इसका रूप होगा, देखिए परिपीडनाय ये कैसे बना है? परि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, पीड़न शब्द है और इसमें चतुर्थी व्यक्ति प्रयोग हुआ है। तो इस समासिक पद का समास विग्रह करना है तब इसका रूप हो बनेगा परितः पीडनम इति परिपीडनाय। अव्ययी भाव समास है और इसका तात्पर्य होता है हर प्रकार से कष्ट के लिए। सम्मोह, इसका तात्पर्य होता है अज्ञान। स्मृति विभ्रम, यह भी सामासिक पद है। समास विग्रह करें इसका रूप बनेगा स्मृतेः विभ्रमः। षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है यहाँ। इसका तात्पर्य होता है स्मरण शक्ति का नष्ट होना। प्रणश्यति, यह रूप बना है, प्र उपसर्ग है, नस धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है नष्ट होता है। अविद्यस्य, यह सामासिक पद है, इसका समास विग्रह करेंगे तो रूप बनेगा, आ, समास विग्रह का रूप होगा अविद्यमाना विद्या यस्य सह अविद्यः तस्य, ये बहुव्रीहि समास है और इसका तात्पर्य होता है विद्याहीन का या मूर्ख का। कुतः, यह अव्यय सूचक पद है, अव्यय पद है और इसका प्रयोग जो है पंचमी विभक्ति के अर्थ में किया जाता है। इसका तात्पर्य होगा कहाँ से। अधनस्य, यह सामासिक पद है, समास विग्रह करें तो इसका रूप बनेगा न धनम तस्य सह अधनः। अधनस्य यह सामासिक पद है, इसका समास विग्रह का रूप होगा न धनम तस्य सह अधनः तस्य, बहुव्रीहि समास है यहाँ और इसका तात्पर्य होता है दरिद्र का। शैले शैले श्लोक में प्रयुक्त हुआ था। देखिए यहाँ जितने भी पद आए हैं वे सभी कैसे हैं, विभिन्न श्लोकों में प्रयुक्त हुए हैं। तो शैले शैले इसका तात्पर्य होता है प्रत्येक पर्वत पर। माणिक्यम इसका मतलब होता है रत्न। मौक्तिकम, मौक्तिकम का तात्पर्य होता है मोती। निवारयति, निधन वृधन निच, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन के रूप है, इसका अर्थ होता है रोकता है। योजयते, युज धन निच, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन और ये आत्मनेपद का रूप है। इसका तात्पर्य होता है लगाता है। निगुहति, नि धन गु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। इसका तात्पर्य होता है छिपाता है। गुह्यम, गुह धातु यत प्रत्यय का इसमें योग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है गुप्त बात को। गुह्यम कह रहे हैं तो गुह धातु में जब यत प्रत्यय लगता है तो उसका रूप बनता है गुह्य, और यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है गुह्यम। यह द्वितीय विभक्ति का रूप है। तात्पर्य होता है गुप्त बात को। आपदगतम, विपत्ति में पड़े हुए को। जहाति, इसका तात्पर्य होता है छोड़ता है। स्तवंतु, स्तुति करें या प्रशंसा करें। समाविशतु, सम धन आ धन विष, लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है आए। अद्यैव, अद्य धन एव, यहां पर वृद्धि स्वर संधि हुआ है और इसका अर्थ होता है आज ही। युगांतरे, युग धन अंतरे, दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है यहां। इसका तात्पर्य होता है बहुत दिनों बाद। यथेष्टम, यह सामासिक पद है। समास विग्रह करें तो इसका रूप होता है इष्टम अनतिक्रम्य। अव्ययी भाव समास है। इसका तात्पर्य होता है इच्छानुसार। प्रविचलंती, प्र और वि ये दोनों उपसर्ग हैं। चल धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है हटते हैं। अखिलाह, इसका अर्थ है समस्ता। अखिलाह, इसका अर्थ है समस्त। वेद्यम, वेदितुम, वेदितुम योग्यम अर्थात जानने योग्य बातों को। वही, वही का तात्पर्य होता है ही। दृष्टिपूतम, यह सामासिक पद है। यह तृतीय तत्पुरुष का प्रयोग हुआ है। जब समास पृथक करेंगे तो दो शब्द मिलकर बना है दृष्टिपूतम, दृष्टि और पूतम। तो दृष्टि को जब हम अलग करेंगे तो इसमें जो विभक्ति छुपी हुई है वो सामने आ जाएगी। तो इस तरह से दृष्टिपूतम का जब समास विग्रह करेंगे तब इसका रूप होगा दृष्टया पूतम। तात्पर्य होता है दृष्टि से या भली भांति देखकर। न्यसेत, नी धन अस, विधिलिंग प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है रखना चाहिए। वस्त्रपूतम, यह भी सामासिक पद है। वस्त्रेण पूतम, तृतीय तत्पुरुष समास। तात्पर्य होता है वस्त्र से छना हुआ या वस्त्र से पवित्र किया हुआ। सत्यपूतम, यह भी सामासिक पद है, तृतीय तत्पुरुष का प्रयोग यहाँ हुआ है। समास विग्रह करेंगे तो इसका रूप बनेगा सत्येन पूतम। तात्पर्य होता है सत्य से शुद्ध या पवित्र। मनः पूतम, यह भी सामासिक पद है। समास विग्रह करें तो रूप बनेगा मनसा पूतम, तृतीय तत्पुरुष समास यहाँ। मनः पूतम का तात्पर्य होता है पवित्र मन से। समाचरेत, सम धन आ धन चर धन विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है भली भांति व्यवहार करना चाहिए। सुप्रभातम, यह भी सामासिक पद है। समास विग्रह करें तो इसका रूप बनेगा शोभनम प्रभातम, प्रादि तत्पुरुष समास। इसका अर्थ होता है सुंदर प्रभात या सुंदर प्रातः काल। उदेस्यति, उत धन इण धन लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। इसका तात्पर्य होता है उदय होंगे या उदय होगा या उदित होगा। कोषगते सामासिक पद है, समास अलग करें तो यह होगा कोसे गते, सप्तमी तत्पुरुष समास का यहां प्रयोग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है कमल दलों के मध्य में स्थित। विचिंतयति, वि उपसर्ग है, चिंत धातु है, सत्र प्रत्यय का प्रयोग करने पर इसका अर्थ होता है विचार करते हुए। जब सत्र प्रत्यय का प्रयोग वि उपसर्ग और चिंत धातु में सत्र प्रत्यय का जब प्रयोग किया जाता है तब इसका रूप बनता है विचिंतयन या विचिंतयत या विचिंतयम और इसका सप्तमी भक्ति में रूप होता है। हम पुल्लिंग में या नपुंसकलिंग में आप देखेंगे तो इसका सप्तमी भक्ति का रूप जो बनता है वह बनता है विचिंतयति। यहां दो चीजें होती हैं। विचिंतयति जब कह रहे हैं तो वि उपसर्ग है और चिंत धातु है। इसका जब हम लट लकार में रूप चलाते हैं तब वहां पर बनेगा विचिंतयति, विचिंतयतः, विचिंतयन्ति।
ये लकार में रूप हुआ। और यदि विचिंतयति केवल यह शब्द कहा जाए और इसका अर्थ पूछा जाए तो हम दो तरह से कह सकते हैं। एक, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन और इसका तात्पर्य होगा विचरण करता है या विचरता है। लेकिन इसी का प्रयोग यदि सत्री प्रत्यय के साथ जब होता है तब सप्तमी विभक्ति में इसका रूप बनता है और इसका अर्थ होता है विचरण करते हुए। तब इसका तात्पर्य होता है विचार करते हुए। विचिंतयति, इसका अर्थ विचार करता है। नलिनीम, नलिनीम का तात्पर्य होता है, नलिनी मूल शब्द है, द्वितीय विभक्ति प्रयोग हुआ है और नलिनी का मतलब होता है कमल, और नलिनीम कह दिए तो इसका तात्पर्य होता है कमल को। उज्जहार, उत धन ह्री धन लिट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन में यह रूप प्रयुक्त होता है और इसका तात्पर्य होता है उखाड़ दिया। तो प्यारे बच्चों, पाठ में जितने शब्दार्थ दिए हुए हैं वो सभी हमने यहाँ देख लिए। अब आइए, अब हम अभ्यास को देखते हैं। अभ्यास में तरह तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। विभिन्न परीक्षाओं में पाठ से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे उनमें से एक तरीका यह हो सकता है कि किसी भी श्लोक की कोई भी एक पंक्ति दी जाए या एक चरण दिया जाए और उससे संबंधित कोई प्रश्न पूछ दिया जाए। प्रश्न जो पूछे जाते हैं उनमें कभी-कभी विकल्प भी दिया जाता है, एक से अधिक विकल्प दिया जाता है और कहा जाता है उचितम विकल्पम चित्वा लिखत, या इस तरह से भी दिया जाता है। जैसे हम अभ्यास एक को देखते हैं, उचितम विकल्पम चिनुत, उचित विकल्प को चुनो। तो ऐसा प्रश्न आ गया तो प्रश्न का निर्देश आपको समझना है, फिर प्रश्न क्या दिया है इसको भली भांति समझना है। आपको उत्तर देते हुए इस बात का ध्यान रखना है कि जो प्रश्न पूछेगा ही ये पाठ के आधार पर है, इसलिए पाठ के आधार पर ही इसका उत्तर देंगे। तो पहला प्रश्न है वपुः आख्याति। फिर जैस करके चार विकल्प आपके सामने दिए गए हैं, क ख ग घ। क में है भोजनम, ख स्नेहम, ग वंशम, घ भासितम। सही उत्तर क्या होगा? पाठ आप देखें और पाठ के आधार पर देखेंगे तो श्लोक में जो आया है उसके आधार पर इसका उत्तर होता है भोजनम। वपुः आख्याति भोजनम। दूसरा प्रश्न देखते हैं, खलस्य विद्या कस्मै भवति।
चार विकल्प दिए हुए हैं। क, ज्ञानाय, ख, विवादाय, ग, रक्षणाय, घ, दानाय। कौन सा उत्तर सही होगा? हाँ बिल्कुल सही। इसका उत्तर होगा विवादाय। खलस्य विद्या विवादाय भवति। अगला प्रश्न, के न सर्वत्र भवन्ति? कौन जो है सब जगह नहीं होते हैं? यह तात्पर्य है इसका। चार विकल्प यहाँ दिए हुए हैं। क, माणिक्यानि, ख, चंदनम, ग, साधवः, घ, मौक्तिकाणि। अब उत्तर कौन सा सही है? पाठ के आधार पर? हाँ बिल्कुल सही। इसका उत्तर है साधवः। के न सर्वत्र भवन्ति? साधवः सर्वत्र न भवन्ति। तो इस तरह से ये जो उचितम विकल्पम चिनुत, यह जो अभ्यास दिया है, इसी तरह से और भी ये जो प्रश्न दिए हुए हैं अभ्यास में, ये केवल उदाहरण मात्र हैं। इसी तरह से पाठ से संबंधित अनेकों, अनेक प्रश्न बन सकते हैं। तो निश्चित रूप से अभ्यास आप करेंगे तो अभ्यास का एक नमूना यहाँ दिया हुआ है। तो ऐसे जितने भी प्रश्न दिए जाएँगे, उन सभी प्रश्नों को आप हल कर पाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले अभ्यास की ओर। अगला अभ्यास है अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। प्रश्न का जो निर्देश है, ये समझना आवश्यक है। क्या कहा जा रहा है? हाँ बिल्कुल सही। अधोलिखिताम नीचे लिखे हुए प्रश्नानाम प्रश्नों के उत्तराणि उत्तर संस्कृत भाषा लिखत, संस्कृत भाषा में लिखो, ये कहा जा रहा है। प्रश्न है, सभी प्रश्न जो पाठ से हैं, पाठ के आधार पर इसका उत्तर देना है। प्रश्न है, न्यायात पथः के न प्रविचलन्ति। प्रश्न को आपको समझना है, क्या पूछा गया है? न्याय के पथ से कौन विचलित नहीं होते हैं? उत्तर क्या होगा? देखिए, प्रश्नों की भाषा में उत्तर दें। न्यायात पथ के, यह प्रश्नवाचक शब्द है। प्रश्नवाचक शब्द के स्थान पर उत्तरवाचक शब्द है, इसको स्थापित कर दीजिए, प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। कैसे करेंगे? के के स्थान पर क्या होगा? धीरा, ये होना है। यदि एक शब्द में उत्तर दो कहा जाएगा, यदि प्रश्न यही है और एक शब्द में उत्तर लिखने के लिए कहा जाए, न्यायात पथ के न प्रविचलंती, तो आप लिख देंगे केवल धीरा। लेकिन कहा जाए कि पूर्ण वाक्य उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर दो, तब क्या कहेंगे? तब तरीका होगा न्यायात पथः, तब न्यायात पथः धीराः न प्रविचलन्ति, ऐसा कह दीजिए, हो गया उत्तर। अर्थात न्याय के पथ से धीर पुरुष जो होते हैं वे विचलित नहीं होते हैं, अर्थात हटते नहीं हैं, अपने मार्ग पर वे चलते हैं, अडिग रहते हैं। यह हिंदी में तात्पर्य हुआ। प्रश्नों को उत्तर संस्कृत में भी पूछा जा सकता है, हिंदी में पूछा जा सकता है, इसलिए दोनों को आपको समझना आवश्यक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, साधौ शक्ति किमर्थम भवति? साधु की शक्ति किस लिए होती है?
तो उत्तर क्या होगा? साधु की शक्ति परेशाम रक्षणार्थम भवति, ये उत्तर है। तो उत्तर को पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। तो क्या होगा? साधौ शक्ति है परेशाम रक्षणार्थम भवति। हिंदी में साधु की शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होता है, या कह सकते हैं कि परोपकार के लिए होता है। अगला प्रश्न लेते हैं। कह वंशम आख्याति, कौन वंश में प्रसिद्ध होता है? तो विनयः, विनयः वंशम आख्याति, विनय वंश को प्रसिद्ध करता है। अर्थात यदि हम विनम्र हैं तब निश्चित रूप से हमारे वंश का नाम होता है। अगला प्रश्न लेते हैं। कस्मात् बुद्धिर्नाशो भवति, किससे बुद्धि का नाश हो जाता है? हिंदी में इसका अर्थ हुआ। उत्तर क्या होगा? स्मृति भ्रंशात, ये उत्तर है। तो इस उत्तर को क्या करना है? वाक्य में आपको योजित करना है। तो कहां पर करेंगे? जहां पर प्रश्नवाचक शब्द है वहां। इस वाक्य में कस्मात् बुद्धिर्नाशो भवति ये वाक्य है, इसमें प्रश्नवाचक शब्द कौन सा है? सही है, कस्मात्। तो कस्मात् के स्थान पर आपको लिखना है, क्या लिखना है? स्मृति भ्रंशात। स्मृतिर्भ्रंशात बुद्धिर्नाशो भवति, ये कह दीजिए, हो गया। अर्थात स्मृति के नष्ट हो जाने पर बुद्धि का नाश होता है। इस तरह से जो प्रश्न दिए जाएंगे उनके उत्तर संस्कृत में भी लिखना हो सकता है और हिंदी में भी उत्तर लिखना हो सकता है। तो पाठ को चूंकि आप लोग भली भांति समझे हैं, इसलिए इसके उत्तर भी आप भली भांति दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है स्तंभ मेलनम कुरुत, अर्थात स्तंभ को मेल कीजिए, उचित संबंध जोड़िए। अर्थात दो खंड दिए हुए हैं और दोनों खंडों में जो प्रश्न दिए हुए हैं वो उनको हमको क्या करना है? सुमेल करना है, अर्थ के साथ में योजित करना है। तो देखते हैं जो खंड अ और खंड ब, खंड अ में जो लिखा हुआ है उसके सामने लिखा है क्या, ये मैं बता रहा हूं। दृष्टिपूतम दृष्टिपूतम न्यसेत वाचम, वस्त्रपूतम पिबेत पादम, सत्यपूतम वदेत जलम, शैले शैले न मौक्तिकम, गजे गजे न चंदनम, वने वने न माणिक्यम। ये प्रश्न में लिखा हुआ है। इसका उत्तर क्या होगा? क्या यह जो दोनों खंडों में जो दिया गया है, क्या इसमें दोनों में परस्पर मेल है अर्थ की दृष्टि से? यदि नहीं तो उसको सुमेल करना है। तो उत्तर क्या होगा देखते हैं। दृष्टिपूतम न्यसेत, श्लोक के आधार पर है, सभी पाठ के आधार पर। तो दृष्टिपूतम न्यसेत उत्तर होगा पादम।
अगला, वस्त्रपूतम पिबेत, पीने की बात कही जा रही है तो पीने से संबंधित कोई चीज है क्या यहाँ? देखते हैं, हाँ जलम है, तो वस्त्रपूतम पिबेत जलम, ऐसा कर दीजिए, हो गया मेल। आगे बढ़ते हैं, सत्यपूतम वदेत, बोलने की बात की जा रही है तो बोलना किससे संबंधित है? वाणी से संबंधित है, तो वाणी सूचक कोई शब्द है क्या यहाँ? देखते हैं, हाँ वाचम ये है, तो उसके साथ मेल कर दीजिए, सत्यपूतम वदेत वाचम, हो गया। फिर अगला, शैले शैले ना, इसके साथ में जोड़ी बनाना है, तो श्लोक में हमने पढ़ा था शैले शैले न क्या, हाँ माणिक्यम, तो माणिक्यम आया है क्या यहाँ? हाँ लिखा है, तो उसके साथ जोड़ी बना देते हैं, मेल कर देते हैं इसके साथ में, शैले शैले न माणिक्यम। अगला प्रश्न है, गजे गजे न, उसी श्लोक में आगे था, शैले शैले न माणिक्यम मौक्तिकम न गजे गजे। तो यहाँ पर प्रश्न दिया है, प्रश्न देखिए, प्रश्नों का स्वरूप जैसा श्लोक में दिया है या पाठ में दिया है वैसा ही हो आवश्यक नहीं है, शब्दों का स्थान बदल कर भी दिया जा सकता है, हेर फेर किया जा सकता है। थोड़ा सा इसको घुमाने, जैसे प्रश्नों में कहा जाता है कि नहीं प्रश्न घुमा दिया कहते हैं, तो इनके लिए आपको तैयार रहना है कि आप जैसा पढ़े हैं वैसा ही प्रश्न पूछा जाए आवश्यक नहीं है, आप पाठ को कितना समझे हैं ये इसकी भी परख की जाती है। तो यहाँ पर प्रश्न है गजे गजे न, तो इसके साथ में सुमेल होगा मौक्तिकम। फिर अगला प्रश्न है वने वने न, अब देख लीजिए, अब हमने चार की जोड़ी तो बना ली है, पांच की जोड़ी हमने बना ली, अब इसकी जोड़ी किसके साथ बनेगी? तब इसके लिए हम देखते हैं कि विकल्प क्या क्या बचा है हमारे पास। हम देखते हैं विकल्प केवल एक है, एक ही विकल्प है तो कोई समस्या नहीं है, जो विकल्प बचा है वही उत्तर है। हाँ, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक से अधिक विकल्प अभी भी शेष हो सकते हैं, तब की स्थिति में वहाँ हमको देखना होगा कि उसका अर्थ किसके साथ मेल खा रहा है। तो यहाँ चूंकि एक ही विकल्प है वने वने ना, और दूसरे खंड में हम देखते हैं तो वहाँ बचा हुआ है चंदनम, तो उत्तर लिख दीजिए वने वने ना चंदनम। तो इस तरह से हम जो खंड अ और खंड ब में जो प्रश्न दिए गए थे इसका हमने सुमेल कर दिया। तो इस तरह से अलग अलग तरह से शब्द रूप के साथ में दिया जा सकता है, धातु रूप के साथ में दिया जा सकता है, अव्यय के साथ में दिया जा सकता है, या इस तरह के जो आए हैं इसके साथ में सुमेल करने के लिए आपको दिया जा सकता है, या विलोम या पर्याय का भी दिया जा सकता है, क्रिया और कर्ता का दिया जा सकता है। तो इस तरह से अलग अलग जो है प्रश्न जो है इस पर सुमेल पर बनाया जा सकता है और परीक्षा में आ सकता है। इसके लिए आपको तैयार रहना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखितानां संस्कृत भाषया अनुवादम कुरुत, अर्थात नीचे लिए लिखे हुए वाक्यों का हमें संस्कृत में अनुवाद करना है। पहला वाक्य है विद्या ज्ञान के लिए होती है।
देखिए, अब ये जब कहा जा कह रहे हैं, इसका क्या करना है आपको? संस्कृत में अनुवाद करना है। तो आपको ये देखना है कि इसमें कर्ता क्या है। कर्ता हमको दिख रहा है विद्या। तो विद्या जो है किस पुरुष में है, ये देखते हैं प्रथम पुरुष में है। किस वचन में है? एक वचन में है। तो इसलिए कर्ता जब प्रथम पुरुष और एक वचन में है तो क्रिया का जो रूप है वो भी कैसा होगा? प्रथम पुरुष और एक वचन में होगा। तो क्रिया क्या है यहाँ पर? होती है। होती है के लिए क्या कहते हैं? भू धातु का प्रयोग करते हैं। तो भू धातु लट लकार प्रथम पुरुष का रूप क्या होगा? भवति। तो विद्या ज्ञानाय भवति, इसे ऐसा कर दीजिए, हो गया। विद्या ज्ञान के लिए होती है, विद्या ज्ञानाय भवति। अगला, आलसी मनुष्य को विद्या प्राप्त नहीं होती है। अलसस्य विद्या प्राप्तम न भवति, अर्थात आलसी व्यक्ति को विद्या प्राप्त नहीं होती है। सभी पर्वतों में मणि नहीं होते हैं। सर्वेषु पर्वतेषु या शैले शैले, दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। तो शैले शैले माणिक्यम न भवन्ति, ये कह सकते हैं आप। अगला अनुवाद है, अच्छे मित्र गुणों को प्रकट करते हैं। तो अच्छा मित्र किसको कहेंगे? शोभनम मित्रम कह सकते हैं। तो शोभनम मित्रम गुणान प्रकटयन्ति या प्रकटम कुर्वन्ति, दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। अच्छे मित्र गुणों को प्रकट करते हैं, शोभनम मित्रम गुणान प्रकटयन्ति। अच्छे मित्र गुणों को प्रकट करते हैं, शोभनम मित्रम गुणान प्रकटम कुर्वन्ति या शोभनम मित्रम गुणान प्रकटयन्ति अथवा सन्मित्रम गुणान प्रकटयन्ति। इस तरह से हम इसका अनुवाद कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, अनुवाद के लिए अलग-अलग शब्दों का भी प्रयोग किया जा सकता है। समा अर्थ समान होना चाहिए। ऐसा आवश्यक नहीं है कि जिस शब्द का प्रयोग अनुवाद के लिए किया गया है उसी शब्द का प्रयोग आप करें, उसका प्रयोग नहीं करके आप दूसरे शब्द का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगला वाक्य आता है, धीर पुरुष न्याय मार्ग से विचलित नहीं होते हैं। तो धीर पुरुष के लिए क्या कहेंगे? धीराह या धैर्यशीलाह। तो धीराह न्याय मार्गात न विचलन्ति, न विचलंती, धीराः न्याय मार्गात न विचलंती, ऐसा कह दीजिए तो ये हो गया। अर्थात धीर पुरुष जो है न्याय के मार्ग से विचलित नहीं होते हैं। हमारा अगला अभ्यास है, देखिए जब हम अभ्यासों की बात कर रहे हैं तो अभी तक क्या हो रहा था, प्रश्न का निर्देश पहले दिया जा रहा था, उसके पश्चात प्रश्न दिए जा रहे थे। अभी यह जो अभ्यास आ रहा है उसमें आप देख रहे हैं एक श्लोक पहले दिख रहा है, निर्देश उसके नीचे है, तो ऐसा भी किया जा सकता है। आइए हम इस अभ्यास को देखते हैं। श्लोक पहले है, श्लोक है पापान निवारयति योजयते हिताय गुह्यम निगूहति गुणान प्रकटी करोति आपदगतम च न जहाति ददाति काले सन्मित्र लक्षणमिदं प्रवदन्ति संतः। ये श्लोक हो गया। श्लोक के नीचे लिखा हुआ है उक्त श्लोकानुसारेण अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तरत, अर्थात इस श्लोक के आधार पर नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर दो, ये कहा जा रहा है। तो श्लोक पहले दिया गया, निर्देश बाद में दिया गया। अब इसके नीचे फिर प्रश्न दिए गए हैं, उन प्रश्नों के उत्तर आपको श्लोक के आधार पर देना है। तो परी-, विभिन्न परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कोई आवश्यक नहीं कि एक श्लोक दिया गया और उसका अर्थ पूछा जाए या भावार्थ पूछा जाए। श्लोक देकर उस पर आधारित विभिन्न प्रश्न भी विभिन्न परीक्षाओं में आजकल पूछे जाते हैं, तो ऐसा हो सकता है। तो इसका एक नमूना यहाँ है। प्रश्न है सन्मित्रस्य एकम लक्षणम लिखतु, अर्थात अच्छा मित्र, अच्छे मित्र के एक लक्षण लिखो, ये कहा गया। तो वैसे तो अनेक लक्षण हैं श्लोक में दिए हैं, उनमें से कोई एक उत्तर आपको लिखना है। तो हम पहला ही शब्द देखते हैं, पापान निवारयति, ये भी सन्मित्र का ही लक्षण है, तो केवल आप इसको भी लिख सकते हैं। और सन्मित्रस्य एकम लक्षणम, एक ही लक्षण लिखना ये कहा गया है, तो आप लिख सकते हैं सन्मित्रस्य एकम लक्षणम अस्ति पापान निवारयति, अर्थात अच्छा मित्र का लक्षण है कि वह पापों से दूर रखता है। तो एक प्रश्न के एक से अधिक उत्तर हो सकते हैं, जैसा यह प्रश्न है, आ, लेकिन एक ही उत्तर लिखने के लिए कहा गया है। एक उत्तर के अलावा और क्या-क्या उत्तर हो सकता है? उत्तर हो सकते हैं सन्मित्रस्य लक्षणम अस्ति योजयते हिताय, पूर्ण विराम कर दीजिए, हो गया उत्तर। अर्थात अच्छा मित्र जो है अच्छे कार्यों में हमें लगाता है। दूसरा कह सकते हैं आप सन्मित्रस्य एकम लक्षणम अस्ति गुह्यम निगूहति, अर्थात गुप्त रखने योग्य बातों को गुप्त रखता है। हो गया उत्तर। अगला उत्तर लिख सकते हैं आप, सन्मित्रस्य एकम लक्षणम अस्ति गुणान प्रकटीकरोति, अर्थात अच्छा मित्र जो है वह गुणों को प्रकट करता है। तो इस तरह से आप अनेक उत्तर दे सकते हैं, क्योंकि जितने लक्षण दिए गए हैं उन सारे लक्षणों के आधार पर इस प्रश्न का उत्तर बन सकता है। ठीक, केवल एक नमूना के लिए मैंने बताया कि ये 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 भी हो सकता है, केवल एक ही उत्तर होगा यह आवश्यक नहीं है। अगला प्रश्न है, गुह्यम निगुहति इति वाक्यस्य भावार्थम लिखत। अब पूरे श्लोक का अर्थ आपको नहीं लिखना है, आपको अर्थ किसका बताना है। यहां पर लिखा है गुह्यम निगुहति, केवल इसका भावार्थ क्या है यह हमको बताना है। तो इसका भावार्थ क्या होगा? इसका भावार्थ आप जानते हैं, भली भांति जानते हैं। भाव क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, गुप्त छिपाने योग्य बातों को छिपाता है, ये इसका अर्थ हो, भावार्थ हो गया। अगला प्रश्न लेते हैं, इदं प्रवदन्ति सन्तः इति वाक्यस्य हिंदी भाषया अनुवादम कुरुत। अब इस वाक्य का हिंदी में अनुवाद करना है आपको। इदं प्रवदन्ति सन्तः, क्या होगा हिंदी अनुवाद इसका? बिल्कुल सही है, संत ऐसा कहते हैं। हो गया। अगला प्रश्न, ददाति इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम अस्ति। पूरा श्लोक जो है यहां पर ददाति एक क्रिया का प्रयोग किया गया है, उस क्रिया का कर्ता पद क्या है, अर्थात यह जो ददाति पद है, क्रियापद, यह किसके लिए आया है, इसका कर्ता पद कौन सा है, कौन सा कर्ता पद जोड़ेंगे तो यह वाक्य हमारा पूरा होगा श्लोक के आधार पर, इसका चयन करना है। तो देखते हैं यहां पर जितना लक्षण बताया गया है मित्र का या जितनी क्रियाओं का प्रयोग किया गया है वो सभी सन्मित्र के लक्षण हैं, अर्थात अच्छे मित्र के लक्षण, अर्थात मित्र के बारे में ही कहा गया है। तो उत्तर क्या होगा? ददाति इति क्रियापदस्य कर्तृपदम अस्ति सन्मित्रम। अगला प्रश्न लेते हैं, गतम इति पदे प्रकृति प्रत्ययश्च लिखत। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, किसी एक शब्द को लिया जाए उसमें विभक्ति क्या है ये पूछा जा सकता है, उसका वचन क्या है ये पूछा जा सकता है, मूल शब्द या मूल धातु क्या है ये पूछा जा सकता है, या उसमें कौन सा प्रत्यय का प्रयोग किया गया है ये भी पूछा जा सकता है। तो ऐसा ही यहाँ पर यह प्रश्न आया है। प्रश्न लिखता है गतम इति पदे प्रकृति प्रत्ययश्च लिखत, अर्थात गतम यह जो शब्द बना है इसका धातु क्या है और इसमें कौन से प्रत्यय का योग हुआ है ये हमको बताना है।
तो इसमें गम धातु है और क्त प्रत्यय है। अक्त प्रत्यय का प्रयोग भूतकाल के अर्थ में किया जाता है। जब इसका योग किया जाता है तो जो रूप बनते हैं वो तीनों लिंगों में रूप बनते हैं। तो यहाँ जो रूप बना हुआ है ये कौन सा है? ये नपुंसक लिंग का रूप है। नपुंसक लिंग में गम धातु में क्त प्रत्यय लगता है तो गतम बनेगा। पुल्लिंग में गम धातु में क्त प्रत्यय लगेगा तो गतः बनेगा। स्त्रीलिंग में गम धातु क्त प्रत्यय गता यह रूप बनेगा। तो यहाँ जो प्रयुक्त रूप है वो गतम है। तो धातु गम प्रत्यय त। अगला, श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम लिखत, अर्थात यह जो श्लोक यहाँ दिया हुआ है उसमें कौन कौन से अव्यय पद प्रयुक्त हुए हैं इसका चयन करके हमें लिखना है। तो आप देखिए यहाँ कौन कौन से अव्यय पद हैं। तो हम देखते हैं, पहली पंक्ति देखते हैं, यहाँ हमको अव्यय नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरी पंक्ति में आते हैं, दूसरे चरण में आते हैं, वहां भी अव्यय नहीं है। तीसरे चरण में देखते हैं, तब यहाँ लिखा है आपद गतम च न, तो च भी अव्यय है और न भी अव्यय पद है। इसके अतिरिक्त और कोई पद है क्या? नहीं, बस ये दो पद हैं जो हमें अव्यय के रूप में दिख रहे हैं। तो आप एक भी लिख सकते हो, दो भी लिख, लेकिन हाँ अव्यय पदम कहा गया है इसलिए एक अव्यय पद की बात की गई, आप दोनों लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, श्लोके लिखितानि लट लकारस्य धातु रूपाणि चित्वा लिखत। श्लोक में जो लट लकार के रूप प्रयुक्त हुए हैं उनको चुनकर लिखना है, अर्थात कौन कौन से पद हैं जो श्लोक में लट लकार के रूप को बता रहे हैं, अर्थात लट लकार से युक्त पद कौन कौन से हैं, उन पदों को हमें चुनकर लिखना है। तो आप देखते हैं यहाँ, तो निवारयति, इसमें लट लकार का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से योजयते, फिर निगुहति, फिर करोति, या एक साथ भी लिख सकते हैं आप, प्रकटी करोति पूरा लिख सकते हैं, एक साथ जुड़ा हुआ है इसलिए, या केवल करोति लिखेंगे तब भी सही है। इसी तरह से जहाति, फिर ददाति और प्रवदंती, ये पद जो हैं वे कैसे हैं? ये लट लकार से युक्त पद हैं। प्यारे बच्चों, आज हमने अध्ययन किया क्रिया कारक कुतूहलम पाठ। पाठ के विभिन्न श्लोकों का अध्ययन किया, पाठ के शब्दार्थ का अध्ययन किया और अभ्यास में किस किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और उनका समाधान या उनका उत्तर कैसे देना है, इसके विषय में हमने जानकारियां प्राप्त की। निश्चित रूप से अब इस पाठ के आधार पर हमारी यह समझ विकसित हो गई है कि हम विभिन्न श्लोकों में जो बातें कही जाती हैं उनका भावार्थ समझ सकते हैं, शब्दों को पहचान सकते हैं, उनके रूप को पहचान सकते हैं, साथ ही पाठ के आधार पर जो प्रश्न दिए जाते हैं उनका उत्तर कैसे लिखा जाता है, इस पर हमारी समझ विकसित हुई है। तो चलिए इसी के साथ अब हम पुनः एक नए पाठ के साथ पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए सर्वेभ्यो नमो नमः।